हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपसे शेर करेंगे एक बहुती आसान मसालेदार और चटपटा जीरा आलू जो खाने में है बहुत इलाजबब और दिखने में है बहुती खुबसूरत तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं सबस्क्राइब कीजिए स्रितमस कीचन को और बिल बटन में ज़रूर क्लिक कीजिए नए नए रेसिपीज सबसे पहले देखने के लिए तो जीरा आलू बनाने के लिए हमें चाहिए बॉयल डालू हमने 500 ग्राम आलू को बॉयल कर लिए है अब हम इसको मीडियम साइज में राफली काट लेंगी आलू को आप आपके मनपसंद साइज में काट सकते हैं इसको काटके आप हम एक बावल में रग देते हैं और ये देखिए सारे आलू को हमने मीडियम साइज में ऐसे काट लिए हैं अब चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम कुछ खड़े मसालों को ड्राय रोस्ट कर लेंगे तो एक पैन में हम डालेंगे एक छोटा चाम मज जीरा दो छोटा चाम मज धनिया चार से पांच छोटी इलाईची आधा दालचीनी का टुकड़ा चार से पांच लॉंग और एक सुखे लाल म्रीच जिसको हमने ऐसे तोड़ लिए है अभी इन साड़े खड़े मसालों को लो मीडियाम फ्लेम में ड्राय रोस्ट करेंगे मसालों को जादा भूनना नहीं है नहीं तो यह जल जाएगा और साड़ा कर साड़ा टेस्ट खड़ाब हो जाएगा तो यह चीज़ को ध्यान में रखे कि मसालों को जादा भूनना नहीं है एक से देर मिनिट के बाद यह मसालों को हमने ड्राय रोस्ट कर लिये है अब इसको हम दर-दरा पीस लेंगे आब उसी पैन को थोड़े से साफ करके यहां पे डालेंगे 1 चममज तेल तेल जैसे ही गरम हो जाएं यहां पे हम डालेंगे 1 चोटा चममज जीरा जीरा को चटकने देते हैं 1 तिहाई चोटा चममज हीं इसके साथ जाएगा दो कुटी हुई हरी म्रिच अगर ये रेसिपी आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो हरी म्रिच को एवोईट करे कुछ सेकंड्स के बाद यहाँ पे हम डालेंगे यह हमारा बॉयल किये हुए आलू और आलू को साड़े मसालों के साथ अच्छे से मिला देते हैं मिलाने के बाद आज हम यहाँ पे डालेंगे एक चामज हमारा स्पेशाल ड््राइड रोस्टेड मसाला जो है इस रेसिपी का सबसे खास इंग्रेडियन्ट और इसको डालते ही आलू के साथ इसको अच्छे से मिलाना है फिर यहाँ पे हम डालेंगे एक तीहाई छोटा जमाच कश्मील आल म्रिच पाउडर Linda इसके साथ एक तीहाई छोटा जमाच काली म्रिच का पाउडर स्वाथ के अनुसार नमक डालके आब हम इन सारे चीज़ों को आलू के साथ अच्छे से मिलाएंगे ताकि मसाला आलू में अच्छे से कोठ हो जाए और गैस के फ्लेम मीडियम रखे आप चाहे तो यहापे थोड़े से हल्दी पावडर डाल सकते हैं अब हम यह आलू को थोड़े से पकाएंगे तो हम इसको ढग देते हैं और ढग कर हम इसको 2-3 मिनिट पकाएंगे 2-3 मिनिट के बाद हम ढगकन को खोलते हैं और यह देखिए सारे मसाला आलू में बहुत ही अच्छे से कोठ हो गया है और कितना बढ़िया दिख रहे हैं आप हम यह पर डालेंगे एक तिहाई चोटा चामच चाट मसाला और इसके साथ एक पहुत ही खास इंग्रेडियंट वो है आधा चोटा चामच नीबु का रस ताकि यह स्पाइसी जीरा आलू बन जाए और भी चटपटा और थोरे से कटी हुई फ्रेश हरा धनिया के साथ इसको हम अच्छे से मिला देते हैं गैस को ओफ कर देते हैं क्यूंकि यह हमारा स्पाइसी और चटपटा जीरा आलू खाने के लिए बिल्कुल तैयार है आप इसको किसके साथ खाना पसंद करेंगे रोटी पराठा या फिर चावल इसको आप जीरा राइस के साथ खाईए बहुत ही बढ़िया लगेगी अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए मेरी चानेल को तो इसके लिए मेरी फिरियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब लिखा हुआ एक बटन मिलेगा उसको जरूर दबाना इस रेसिपी अगर आपको पसंद आए इस रेसिपी को ते रहिए, thank you